हेलो गाइस, मैं हूं आप सबकी अपनी Designer Sachi. आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही आसान ट्रिक से Palazo की Cutting बताने वाली हूं और इस ट्रिक से आपके Palazo में झोल बिल्कुल नहीं आएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैंने कपड़े पे Cutting कर ली है, इसलिए मैं आपको पेपर पे बताने वाली हूँ, क्योंकि पेपर पे बताना इजी होता है। ये होता है हमारा कमर। तो जितना भी हम कमर का लंबाई लेंगे उससे दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ाकर हम लेंगे। मेरी कमर की लंबाई नाइन है, उसके बाद मैंने दो इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है ग्यारह, यहाँ से यहाँ तक नाइन और टू इंच एक्स्ट्रा तो यहाँ तक इलेवन। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक की लंबाई टेन रखेंगे और फिर यहाँ से ले जाके भी हम इलेवन इंच पर मिला देंगे। टोटल लंबाई हमारी थर्टी फोर है, आप अपने अकॉर्डिंग रखना। इन जो प्रॉब्लम होती है हमारी Palazo में झोल आने की, वो यहाँ पर गलत Cutting की वजह से आती है। ज्यादातर लोग इसमें ऐसे निशान लगाते हैं जो कि गलत होता है और इसी के वजह से झोल आता है। तो कभी भी इस तरह से निशान ना लगाएं। जब भी आप Palazo की Cutting करें तो हमेशा ऐसे निशान लगाएं। ये हमारा सही निशान होता है, इस तरह का निशान कभी ना लगाएं। ये भी ध्यान देना दोस्तों कि ये हमारे फ्रंट की Cutting है, बैक की Cutting अभी हमारी बाकी है। तो चलिए अब हम इसकी Cutting कर लेते हैं। आपको ये देखने में लग रहा होगा कि ये Cutting गलत है, बट ऐसा नहीं है, यही हमारे Palazo की सही Cutting होती है। अगर आप इस तरह से Cutting करोगे तो Palazo में कभी भी झोल नहीं आएगा। ये हमारा कपड़ा है गाइस, जिसको कि मैंने पहले ही Cutting करके रख लिया था। ये देखिए, बिल्कुल इसी नाप की Cutting हुई है ये। अगर आप भी इस तरीके से Cutting करोगे अपने Palazo की तो उसमें झोल नहीं आएगा। चलिए अब हम बैक साइड की Cutting करते हैं। अगर आप बैक साइड की Cutting सही तरीके से नहीं करोगे तो भी उसमें झोल आता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको बैक साइड की Cutting कैसे करनी है। सबसे पहले हम फ्रंट साइड के Cutting को ऐसे बैक में बिछा लेंगे।
ये हमारा फ्रंट का है, जिसको कि हमने बैक साइड के Cutting में ऐसे बिछा लेना है सबसे पहले। Then उसके बाद यहाँ से यहाँ हमें डेढ़ इंच नीचे की ओर करना है। यहाँ से यहाँ तक डेढ़ इंच करना है और हमें यहाँ से एक लंबा लाइन खींच देना है। यहाँ से यहाँ डेढ़ इंच, तो फिर यहाँ से यहाँ भी डेढ़ इंच और एक लंबा लाइन ऐसे खींच देना है। इसके बाद हम फ्रंट साइड को हटा देंगे। हमारी कमर की लंबाई यहाँ ग्यारह इंच है और उसमें मैंने दो इंच प्लस किया है तो तेरह हो गया है। आप अपने अकॉर्डिंग लेना और उसमें दो इंच प्लस करना। यहाँ पे ग्यारह में मैंने दो इंच प्लस किया तो तेरह हो गया है और वही तेरह इंच की लंबाई मैंने हिप पर भी निशान लगाया है। इसके बाद यहाँ से यहाँ तक की लंबाई बारह इंच लेंगे हम। इसके बाद जैसे हमने फ्रंट पे यहाँ पे निशान लगाया था वैसे ही बैक पे लगाएंगे। इस तरह से डाउन करके निशान कभी मत लगाइए। तो चलिए हम फ्रंट साइड को ही इसमें बिछा के ऐसे निशान लगा लेते हैं। ये देखिए, हमने जैसे फ्रंट में निशान लगाया था वैसे ही बैक में भी लगा लिया है और हमें अपनी Cutting इसी पे करनी है। इसके बाद यहाँ से यहाँ हम डाउन कर देंगे और Cutting हमें इस लाइन पे नहीं करनी है। Cutting हमें यहाँ से इस लाइन को नीचे ले जाते हुए करना है। तो चलिए अब हम अपनी Cutting करते हैं। ये देखिए, हमने Cutting कर ली है। यहाँ से भी हम इस लाइन को Cutting करेंगे जो कि मैंने Cutting कर ली है। इस लाइन पे Cutting मत कर लेना। चलिए अब मैं आपको कपड़ा दिखाती हूँ जिस पर मैंने Cutting किया था। ये देखिए, कपड़े पे भी हमने सेम Cutting किया है। अब मैं आपको इसको सिल के दिखाती हूँ, फिर आप देखना कि ये कितना अच्छा बैठता है, इसमें झोल बिल्कुल नहीं होगा। जब भी Palazo ज्वाइंट करोगे तो हमेशा फ्रंट को फ्रंट के साथ ही ज्वाइंट करना। बहुत से लोग क्या होता है कि फ्रंट को बैक के साथ ज्वाइंट कर देते हैं, जिनकी वजह से उनका Palazo खराब हो जाता है। तो फ्रंट को फ्रंट के साथ और बैक को बैक के साथ ज्वाइंट करना। ये हमारा फ्रंट का है और फ्रंट को मैं फ्रंट के साथ ही ज्वाइंट कर रही हूँ। ये देखिए, हमने फ्रंट को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम बैक को ज्वाइंट करेंगे।
ये हमने बैक साइड को भी जॉइंट कर लिया है। अब अब हम सबसे पहले इसमें पट्टी लगाएंगे यहाँ पर। ये हमारी पट्टी जो कि मैंने तीन इंच कट किया हुआ है। ये देखिए हमने बैक में और फ्रंट में पट्टी जॉइंट कर ली है। अब हम बैक और फ्रंट को जॉइंट करेंगे। ये देखिए हमारा Palazo पैंट बन के रेडी है और इसमें कहीं से भी कोई झोल नहीं है। इस कुर्ती का लिंक मैंने अभी तक डिस्क्रिप्शन में नहीं दिया है, तो अगर आपको चाहिए तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ताकि मैं इस कुर्ती का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अब देख ही सकते हैं Palazo में कहीं पर कोई झोल नहीं है और कितना परफेक्ट लग रहा है ये।